आज हम जानेंगे tirthankara और सामान्य सर्वज्ञ केवली संपूर्ण ज्ञानी में क्या अंतर होता है। tirthankara भगवान और सामान्य केवली दोनों ज्ञान की दृष्टि से, ज्ञान की अपेक्षा से एकदम समान है, किंतु उन दोनों में बहुत से अंतर भी होते हैं। उन अंतरों के बारे में आज हम जानेंगे। tirthankara पद नाम कर्म के उदय से मिलता है, जबकि केवली पद के लिए ऐसा कोई नियम नहीं है। tirthankara में अतिशय होते हैं, जबकि सामान्य केवली के कोई अतिशय नहीं होता। tirthankara के गंधर होते हैं, जबकि सामान्य केवली के कोई गंधर नहीं होते। tirthankara पद प्रथम arihanth पद में लिया गया है, जबकि सामान्य केवली को पांचवें पद में मानने की परंपरा है। tirthankara की माता को चौदह स्वप्न आते हैं, जबकि केवली की माता के लिए ऐसा कोई नियम नहीं है। tirthankara की जघन्य आयु 72 या बहत्तर वर्ष की होती है और उत्कृष्ट आयु यानी ज़्यादा से ज़्यादा आयु चौरासी लाख पूर्व की होती है, जबकि केवली की जघन्य आयु नौ वर्ष की होती है और उत्कृष्ट आयु एक करोड़ पूर्व की होती है। देवों के द्वारा तीर्थंकरों का जन्मोत्सव किया जाता है, जबकि सामान्य केवली के लिए ऐसा कोई भी नियम नहीं है। tirthankara तीर्थ की स्थापना करते हैं, जबकि सामान्य केवली किसी तीर्थ की स्थापना नहीं करते। tirthankara की सेवा में प्राय देव लोग आते जाते रहते हैं, जबकि केवली के ऐसा नियम नहीं है, आ भी सकते हैं और नहीं भी आ सकते हैं। tirthankara kevali समुद्घात नहीं करते हैं, जबकि केवली केवली समुद्घात करते भी हैं और नहीं भी करते हैं। tirthankara एक दूसरे से नहीं मिलते हैं, जबकि सामान्य केवली साथ भी रहते हैं और उनकी केवली परिषद भी होती है। tirthankara के अशोक वृक्ष आदि आठ महाप्रातिहार्य होते हैं, जबकि सामान्य केवली के लिए ऐसा कुछ भी नियम नहीं है। tirthankara वर्षीदान देते हैं, जबकि सामान्य केवली नहीं देते। tirthankara की आगति अड़तीस स्थान से होती है, जबकि केवली के 108 स्थानों से होती है। tirthankara को जन्म से ही अवधि ज्ञान सहित तीन ज्ञान होते हैं, जबकि केवली के लिए ऐसा नियम नहीं है। tirthankara को दीक्षा लेते ही मन पर्यव ज्ञान हो जाता है, जबकि सामान्य केवली के ऐसा नियम नहीं है। tirthankara की प्रथम देशना में गणधर बनते हैं, जबकि सामान्य केवली की देशना में कोई नहीं बनता। tirthankara के शरीर की अवगाहना कम से कम सात हाथ की होती है और उत्कृष्ट 500 धनुष की होती है, जबकि सामान्य केवली की जघन्य दो हाथ और उत्कृष्ट 500 धनुष की होती है। एकेंद्रिय जीव यानी पृथ्वी, पानी, वनस्पति वनस्पति के जीव मरकर केवली या मनुष्य बन सकते हैं, परंतु tirthankara नहीं बन सकते हैं।
एक, दो, तीन नरक से निकला हुआ जीव tirthankara बन सकता है और एक, दो, तीन, चार नरक से निकला हुआ जीव सामान्य केवली बन सकता है। tirthankara का शरीर समचतुरस संस्थान और श्रेष्ठ शुभ पुद्गलों से ही बना होता है, जबकि सामान्य केवली में छह में से कोई भी संस्थान हो सकता है। tirthankara भगवान केवल ज्ञान होने के बाद ही उपदेश देते हैं, जबकि सामान्य केवली उपदेश देते भी हैं और नहीं भी देते हैं। tirthankara भगवान देव द्वारा निर्मित समवसरण में उपदेश देते हैं, जबकि सामान्य केवली के समवसरण ही नहीं होता। tirthankara भगवान की सभा में बारह प्रकार की परिषद आती है, जबकि सामान्य केवली के ऐसा कोई भी नियम नहीं है। tirthankara भगवान tirthankara सिद्धा अतीर्थ सिद्धा होते हैं, जबकि सामान्य केवली अतीर्थंकर सिद्धा और तीर्थ सिद्धा और अतीर्थ सिद्धा भी होते हैं। tirthankara भगवान सामान्यतः पुरुष लिंग ही होते हैं, जबकि केवली तीनों लिंग के हो सकते हैं। tirthankara भगवान नियमा बोध देते हैं, जबकि सामान्य केवली के लिए ऐसा कोई भी नियम नहीं है। tirthankara का जन्म क्षत्रिय कुल में होता है, जबकि केवली का चारों वर्णों में कोई भी हो सकता है। tirthankara भगवान दो गति यानी देव और नारक के आए हुए और सामान्य केवली चारों गति से आए हुए जीव हो सकते हैं। tirthankara भगवान का उपदेश चार कोस तक सुनाई देता है, जबकि सामान्य केवली का ऐसा नियम नहीं है। tirthankara नियमा स्वयं बुद्ध होते हैं, जबकि केवली स्वयं बुद्ध, बुद्ध बोधित और प्रत्येक बुद्ध भी होते हैं। tirthankara के पांच कल्याणक होते हैं, जबकि केवली के कोई कल्याणक नहीं होता। tirthankara भगवान जघन्य यानी कम से कम तीस वर्ष की उम्र में ही दीक्षित होते हैं, जबकि सामान्य केवली या संपूर्ण ज्ञानी नौ वर्ष की उम्र में दीक्षा ले सकते हैं। tirthankara भगवान एक लाख पूर्व वर्ष तक का संयम पालते हैं, जबकि केवली एक करोड़ पूर्व का पालन कर सकते हैं। tirthankara तीर्थ की स्थापना करने के कारण tirthankara कहलाते हैं, जबकि सामान्य केवली तीर्थ कहलाते हैं। tirthankara भगवान जहाँ गोचरी लेते हैं वहाँ स्वर्ण की वृष्टि यानी सोनैया की बारिश होती है, जबकि केवली के ऐसा नियम नहीं है। tirthankara भगवान की वाणी में वचनातिशय पैंतीस गुण होते हैं, केवली के कोई अतिशय नहीं होते। tirthankara भगवान के उपदेश को अर्थ रूपी वाणी कहते हैं, जबकि केवली के ऐसा नियम नहीं है।
tirthankara bhagwan नियमा कल्पातीत कल्प वाले होते हैं, जबकि सामान्य केवली में तीनों कल्प होते हैं। tirthankara bhagwan एक लाख पूर्व वर्ष तक का संयम पालते हैं, जबकि केवली एक करोड़ पूर्व का पालन कर सकते हैं। tirthankara तीर्थ की स्थापना करने के कारण tirthankara कहलाते हैं, जबकि सामान्य केवली तीर्थ कहलाते हैं। tirthankara bhagwan जहाँ गोचरी लेते हैं वहाँ स्वर्ण की वृष्टि यानी सोनैया की बारिश होती है, जबकि केवली के ऐसा नियम नहीं है। tirthankara bhagwan की वाणी में वचनातिशय पैंतीस गुण होते हैं, केवली के कोई अतिशय नहीं होते। tirthankara bhagwan के उपदेश को अर्थ रूपी वाणी कहते हैं, जबकि केवली के ऐसा नियम नहीं है। tirthankara bhagwan नियमा कल्पातीत कल्प वाले होते हैं, जबकि सामान्य केवली में तीनों कल्प होते हैं। tirthankara bhagwan के अपने भव में तीन चारित्र सूक्ष्म संपराय, सामायिक और यथाख्यात चारित्र पाते हैं, जबकि सामान्य केवली में पांचों चरित्र हो सकते हैं। tirthankara bhagwan को दीक्षा के लिए नौ लोकांतिक देव प्रार्थना करते हैं, जबकि केवली को कोई प्रार्थना नहीं करता। tirthankara bhagwan जघन्य दो और उत्कृष्ट चार एक समय मोक्ष पधार सकते हैं, जबकि केवली के ऐसा नियम नहीं है। समुद्र व जलाशय से सामान्य केवली मोक्ष पधार सकते हैं। सामान्य केवली जघन्य एक और उत्कृष्ट एक सौ आठ एक समय में मोक्ष जा सकते हैं, जबकि tirthankara कर्म भूमि से ही और कम से कम दो और ज़्यादा से ज़्यादा चार एक समय में मोक्ष जाते हैं। tirthankara बनने वाला जीव पांच लेशिया का कृष्ण लेशिया को छोड़कर आया हुआ हो सकता है, जबकि सामान्य केवली छह लेशिया से आया हुआ जीव हो सकता है। tirthankara bhagwan अपने भव में पांच ज्ञान को स्पर्श करते हैं, जबकि केवली के ऐसा नियम नहीं है। tirthankara bhagwan में मध्यम अवगाहना ही पाई जाती है, जबकि केवली में जघन्य, मध्यम और उत्कृष्ट तीनों ही अवगाहना पाई जाती है। tirthankara bhagwan tirthankara पद और साधुपन में रहते हुए किसी दोष का सेवन नहीं करते हैं, जबकि केवली अपने भव में छद्मस्थ अवस्था में दोष लगा भी सकते हैं और नहीं भी लगा सकते हैं। tirthankara सर्वोच्च उपकारी पद माने गए हैं, जबकि सामान्य केवली के लिए ऐसा कोई भी नियम नहीं है।
क्षमा शूर tirthankara भगवान को ही माना गया है, सामान्य केवली या किसी अन्य को नहीं माना गया। छद्मस्थ tirthankara भगवान शिष्य नहीं बनाते। छद्मस्थ साधु शिष्य बना भी सकते हैं और नहीं भी बना सकते हैं। tirthankara भगवान के गणधर नियम से चौदह पूर्वधारी होते हैं, जबकि केवली के शिष्य होते हैं, गणधर नहीं होते। tirthankara भगवान के एक हजार आठ लक्षण बताए गए हैं, जबकि केवली के ऐसा कोई भी नियम नहीं है। tirthankara भगवान के दीक्षा लेते समय देवदुष्य वस्त्र उनके कंधे पर होता है, जबकि सामान्य केवली के ऐसा नियम नहीं है। tirthankara भगवान पूरे भव में तीन शरीर औदारिक, तेजस, कार्मन ही पाते हैं, जबकि सामान्य केवली के भव में पांच शरीर पा सकते हैं। tirthankara भगवान से सामान्य केवली हमेशा संख्यात गुना अधिक रहते हैं। tirthankara भगवान लोक के असंख्यातवें भाग में रहते हैं, जबकि केवली के केवली समुद्घात की अपेक्षा संपूर्ण लोक में विद्यमान हो सकते हैं। सामान्य केवली केवल ज्ञान होने के अंतर्मुहूर्त बाद मोक्ष जा सकते हैं, जबकि tirthankara भगवान वर्षों तक विचरते हैं। tirthankara पद मध्यम वय में ही होता है, जबकि सामान्य केवली बाल वय, युवा वय और वृद्धा वय में भी होता है। tirthankara भगवान एक दिन में बीस मोक्ष जा सकते हैं, जबकि केवली एक दिन में दो हजार से नौ हजार तक मोक्ष जा सकते हैं। tirthankara भगवान जन्म से ही अवधि ज्ञानी होते हैं, जबकि सामान्य केवली के ऐसा नियम नहीं है। एक tirthankara के शासन में संख्याता केवली पाए जाते हैं, जबकि केवली का शासन ही नहीं होता है। tirthankara भगवान को विपुलमति मन पर्यव ज्ञान ही होता है, जबकि केवली के नियम नहीं है, हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। tirthankara भगवान तिरछे और नीचे लोक में ही होते हैं, जबकि सामान्य केवली ऊंचे, नीचे और तिरछे लोक यानी तीनों लोक से हो सकते हैं। tirthankara भगवान के संवसरण में तेईस दंडक के जीव होते हैं, जबकि सामान्य केवली के ऐसा कोई भी नियम नहीं है। केवली पहले के भवों में उपशम श्रेणी लिए हुए हो सकते हैं, जबकि tirthankara भगवान के ऐसा नियम नहीं है। tirthankara भगवान नियम से जघन्य एक, दो, तीन और उत्कृष्ट बीस tirthankara पद प्राप्ति के बोलों की आराधना करते हैं, जबकि सामान्य केवली के ऐसा नियम नहीं है। tirthankara भगवान के नियम से लोच होता ही है, जबकि सामान्य केवली के ऐसा नियम नहीं है।
tirthankara bhagwan के शासनकाल में दुष्टिवाद नियम से दो पीढ़ी तक चलता है, जबकि केवली के ऐसा नियम नहीं है। tirthankara bhagwan नियमा चौविहार तप करते हैं। केवली दोनों प्रकार के तिवि तिविहार और चौविहार कर भी सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं। tirthankara bhagwan छह खंडों में से प्रथम खंड में ही उत्पन्न होते हैं, यानी आर्य देश में ही जन्म लेते हैं, जबकि केवली छह खंडों में ही उत्पन्न हो सकते हैं। tirthankara bhagwan के जन्म के समय पूरे लोक में कुछ वक्त के लिए प्रकाश होता है, जबकि जब जबकि जब सामान्य केवली जन्म लेते हैं तो ऐसा कुछ भी नहीं होता। चौंसठ इंद्र tirthankara bhagwan के समवसरण में नियम से आते ही है, जबकि सामान्य केवली के ऐसा नियम नहीं है। tirthankara bhagwan के माता पिता नियम से भवी ही होते हैं, जबकि केवली के लिए ऐसा नियम नहीं है। tirthankara के पास दीक्षित केवल भवी जीव ही आते हैं, जबकि सामान्य केवली के ऐसा नियम नहीं है, कोई भी आ सकता है। सामान्य केवली की आत्मा केवली समुद्घात की अपेक्षा नरक और स्वर्ग में जाती है, जबकि tirthankara bhagwan की आत्मा ऐसा नहीं करती। चौबीसवें tirthankara का निर्वाण अवसर्पिणी काल के चौथे आरे के 89 पक्ष शेष रहते हैं तब होता है, जबकि केवली के लिए ऐसा नियम नहीं है। तीर्थ की स्थापना tirthankara ही करते हैं, केवली नहीं करते। अभी हमारे यहाँ tirthankara का शासन चल रहा है, सामान्य केवली का नहीं चल रहा है। tirthankara bhagwan किसी के शिष्य नहीं होते हैं, जबकि केवली शिष्य हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं। एक क्षेत्र में एक ही tirthankara होते हैं, परंतु एक क्षेत्र में सामान्य केवली अनेक हो सकते हैं। tirthankara bhagwan अशोक वृक्ष के नीचे बैठते हैं, जबकि सामान्य केवली के ऐसा नियम नहीं है, वे कहीं पर भी बैठ सकते हैं। tirthankara bhagwan के ऊपर तीन छत्र होते हैं, जबकि सामान्य केवली के ऐसा कोई भी नियम नहीं है। tirthankara bhagwan के मुखमंडल के पीछे भामंडल रहता है, जबकि सामान्य केवली के नहीं रहता है। tirthankara bhagwan के समवसरण में अचित पुष्पों की वर्षा होती है, जबकि सामान्य केवली के नहीं होती। tirthankara bhagwan के समवसरण में चंवर बिजाते हैं, जबकि सामान्य केवली के नहीं बिजाते हैं। tirthankara bhagwan के आहार विहार किसी अन्य को नहीं दिखते, जबकि केवली का आहार विहार सबको दिखता है।
tirthankara bhagwan के नाखून और बाल नहीं बढ़ते हैं, जबकि केवली के नाखून और बाल दोनों बढ़ते हैं। तीर्थंक tirthankara bhagwan का खून सफ़ेद रंग का होता है, जबकि केवली के ऐसा नियम नहीं है। tirthankara bhagwan के श्वास की सुगंध पद्म कमल की सुगंध जैसी होती है, जबकि सामान्य केवली के ऐसा नहीं होता है। tirthankara bhagwan वस्त्र रहित होने पर भी बालक के समान सौम्य सुशोभित लगते हैं, जबकि सामान्य केवली के लिए ऐसा नियम नहीं है। tirthankara को जब केवल ज्ञान होता है तब देव दुंदुभि बजती है, जबकि सामान्य केवली के कोई देव दुंदुभि नहीं बजती। tirthankara bhagwan के बल की उपमा अनेक इंद्रों से की गई है, जबकि सामान्य केवली के ऐसा कोई नियम नहीं है। tirthankara bhagwan के जन्म पर चौंसठ इंद्र उनके राजमहल में आते हैं, जबकि सामान्य केवली या सर्वज्ञानी के ऐसा नियम नहीं है। tirthankara bhagwan के जन्म पर छप्पन दिशा कुमारियाँ आती है, जबकि सामान्य केवली के कोई नहीं आती। tirthankara bhagwan के मध्यम अवधि ज्ञान होता है, जबकि केवली भगवान के तीनों हो सकते हैं, जघन्य, मध्यम और उत्कृष्ट अवधि ज्ञान हो सकता है। tirthankara bhagwan की हर देशना में प्राय चतुर्विध संघ उपस्थित होता है या बनता ही है, जबकि केवली के ऐसा नियम नहीं है। tirthankara bhagwan धर्म के सर्वोच्च प्रवर्तक होते हैं, जबकि सामान्य केवली के ऐसा नियम नहीं है। tirthankara bhagwan के पास प्राय दीक्षा होती रहती है, जबकि सामान्य केवली के यहाँ ऐसा नियम नहीं है। tirthankara bhagwan नियम से स्व पर कल्याणक होते हैं, जबकि केवली के नियम नहीं है। tirthankara नाम कर्म की स्थिति कोड़ा कोड़ी सागरोपम की होती है, जबकि केवली के लिए ऐसा नियम नहीं है। tirthankara एक युग में एक स्थान पर होते हैं, जबकि केवली अनेक स्थानों पर हो सकते हैं। tirthankara bhagwan आर्य क्षेत्र से ही सिद्ध होते हैं, जबकि सामान्य केवली के ऐसा कोई नियम नहीं है। tirthankara bhagwan गृहस्थ अवस्था में चक्रवर्ती राजा या राजकुमार होते हैं, जबकि सामान्य केवली के ऐसा नियम नहीं है, हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं। tirthankara bhagwan के पीछे देव, नाथ या स्वामी बोलने की परंपरा है, जबकि सामान्य केवली की ऐसी परंपरा नहीं है।
tirthankara bhagwan अपने जीवन काल में पांच गुणस्थानों को फरसते नहीं है, पहला, दूसरा, तीसरा और पांचवा, जबकि सामान्य केवली फरस सकते हैं। tirthankara bhagwan जहाँ पारना करते हैं वहाँ पंच दिव्य पैदा होते हैं, जबकि सामान्य केवली के ऐसा कोई भी नियम नहीं है। tirthankara bhagwan को अध्यापक के अध्ययन की आवश्यकता नहीं रहती है, जबकि सामान्य केवली को रहती है और नहीं भी रह सकती है। tirthankara bhagwan अवसर्पिणी काल के तीसरे और चौथे आरे में ही होते हैं, जबकि सामान्य केवली तीसरे, चौथे और पांचवें आरे में भी होते हैं। उत्सर्पिणी काल में सामान्य केवली और tirthankara bhagwan तीसरे और चौथे आरे में ही होते हैं। महाविदेह में शाश्वत रूप से मिलते हैं। tirthankara का जीव दो दंडक से आया हुआ जीव हो सकता है, वैमानिक देवों का और नरक का दंडक, जबकि केवली का उन्नीस दंडक का आया हुआ हो सकता है, तेजस्काय, वायुकाय और तीन विकलेंद्रिय को छोड़कर। tirthankara bhagwan में तीन निग्रंथ कषाय, कुशील और स्नातक ही पाते हैं, जबकि केवली अपने पूरे भव में छह निग्रंथ पा सकते हैं, पुलाक, बकुस, प्रतिसेवना, कषाय, कषाय या कुशील, निग्रंथ और स्नातक। आज का प्रश्न है कि वर्तमान में महाविदेह क्षेत्र में कितने tirthankara विराजमान है? कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।